लम लोई सब्रितार बर्ती अरंतान। लमोलोई शब्दार बर्ति शितान। ओमकार बिन्दु सेजुपतं द्यायन। कामतं मक्षदं चेग ओमकार आयन। व हाईत्तु सेजुट द्यायन। शन्दु दिन्दु सेजुपतं आयन। वृमकार बिन्दु सेजुपतं आयन। चैपडूतं धर सेजुपतं ऑ 108 ट्रीश्यदु थित्तधान। आपनतु सेजुपतं द्यान। शेशा में बाई या भावा सबी शेंखना। उस्ताफ मिजने मोठ शपन के ज्यान हो देरनी देमाजनी के विहार कर नहीं विहार कर देखना। ओशुनमश्त अबश्क्रण शियुद्ध मुझे बेस्रीनी 105 मी चन्मजिन्ती उपर अपने बिदा यहां पत्र खेया ची के सबंदी पुझे बेल्पी नी जे पहें बातों छे तेमनी जे चर्चा हो छे एना विसे आपने यहां चर्चा करी लिया ची वही काले आपने स्वानुबुदी दर्शन माधी 403 लूंबर ना बोल उपर चर्चा सभू करें मुझे बेंश्री ग्नानी दर्मात माँता अनिक ग्नानी दर्मात माँ हो होई छे तेनी साधक पवस्ता माँ जे देई पूर्ण स्वरुप परिपूर्ण पर्मात माँ छे तेमा अहम पुरुवक तेनी साधक दसा निरंदर चालिके छे येवी सादक दसा चालवाना काले एद समय येने बादक पणु पण येनी दसामा चाल तुन दीशे ज्या सुदी साध्यरुप परिपुर्ण मोग सवस्तानी प्राप्तिन थाए ये एनी दसामा बहीर लक्से वर्थता होई छे येवी पराश्रित परिणती चालती होई छे एक एनी स्वाश्रित परिणती चालती होई छे ये वी बेधारा साधक दसामा चीनुन थे जाए छे जहां साधक दसा जे समय थी शरू थाई छे ते साधक दसानी सरुवाद धताच एने पोतानों गनायक स्वभाव जे इनानानंद परवात्मा छे जे अनादी अनन्द पोतानू चहितने तत्व द्येई स्वरुप छे पोतानू सास्वत परिपुर्न रूप अंदर मां पड़ेलू छे एवो जे आखो अखंड चहितने समाव पोतानों छे एना उपर एनू अहम थाई अने द्रष्टी केडवाई जाई छे इद्रष्टीनी सरुवाद थाई अने द्रष्टीनी केडवनी निरंतर एनी चायला करत एवी कोई ग्नानी नी स्थिती प्रथम सम्यक दरशननी प्राप्ति ठता वेततज एवो कोई ग्नानी नू ग्नान स्रधान लीनता पण आंसिक सुदि रूपे निलंतर चायला करतु है जे एवो निलंतर आसिक सुदता पण चालतु होय एवा काले पॉन एने पोताना परिणाम मा जेटली, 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 बीभाव रुख स्तिती पन वर्त्ती होई छे, असुद्धता रुख स्तिती पन वर्त्ती होई छे, सुभा सुभ भावनु परिनमन पण चतुर्त गुर्ष्तान थी मुनिरादनी दसान आवे त्यां सुधी एने सुभ ने सुभ बे भावनु परिनमन चालतु होई छे तो एवी कोई स्थितीनु ग्नान पण एने निरंतर वर्पितु होई छे एवी कोई ग्नानी नी साधक दसाना काड़े पण बाधक दसा चालती होई छे अने तेनु ग्नान तेने जेवु स्वरुप छे परियाई मा ए परियाई मा जे एनु अस्तिरुप स्वरुप बाईसु छे एवु पण ग्नान एने वर्ते छे अने जेकनू विभाव रूप नास्ती पणू एनू चालू छे एवा विभावनू ग्नान पण एने साधक दसामा सम्यक द्रष्टी जीवने एक समयमा वर्ती पूली छे एकले ज्यारे पण आस्तीती साधक नी चालती होई शे त्यारे अराब बर एने सवभाव की प्राप्ती भी उसे हुई है उसका भी ग्नान उसे चलता रेता है और विभाव का परिणमन जो चालू है उसका भी ग्नान उसे होता रेता है तो भी द्रश्टी जो है वो द्रश्टी वो गनान उपर नहीं चलती है द्रश्टी द्रव्य उपर एक दम अहम रुप से वर्थती रहती है गनान कितना भी हो जाए मगर गनान वो गनान के उपर भी द्रश्टी नहीं होती है द्रश्टी गनायक पर ही रहती है और गनान में सब जितना भी परिणमन चलता है वो गनान बराबर यथार्थ रुप से गनानी को वर्थता है इसलिए गनानी बार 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 विभाव से अपनी परिणती को हटा कर स्वभाव में जाने का पुरुसार्थ उसका निरंतर चलता रहता है जब तक उसको ये पुरुसार्थ निरंतर चलता है जब तक उसको विभाव परिणाम वर्तता है तो वारम बार वारम बार वारम बार वारम बार उसको वहां से व्यावरूत होके सोभाव में अपना गनान को भी जोड़ना सरद्दा तो जुरी हुई है गनान चारित्रों को भ बार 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 प्राप्ति करके उसको यथाक्या चारितर की प्राप्ति हो जाती है। यह सी कोई स्थीती गनानी की होती है। यह से गनानी धर्मात्मा जो अपने पास यहां अपने मन की गुरुदेवस्री और बेंस्री दोनों गनानी प्रमात्मा की यह भूली है। और पुजी गुरुदेv श्री ने तो 42 साल तक जो अविरत धारा प्रवाह गनान की जो बरसाई है उसकी तो कोई अपन माने की बात जीव समोसरन में जाके आया, तिर्थंकर भगवान की वानी सुनके आया, फिर भी एकदम कोरा ने कोरा वापिस आ गया, मगर यहां आके मनुस्यगती प्राक्त करके अभी जो जीव ये पुझी गुरुदेव स्री का संग में आ गया, तो उसको पता चल गया कि मेरा भावी नि कोई स्पष्टिकरण न हुआ हो, एसा नहीं, जितना भी स्पष्टिकरण मोक्स तक का चाहिए, उतना स्पष्टिकरण कुझी गुरुदेव स्री की वानी में आ गया, और गुरुदेव स्री की वानी में ये स्पष्टिकरण आने आया, फिर भी मुमुक्सु समाज में तो वो प्रस्तन का उत्तर के लिए पुझी गुरुदेव स्री तो चले गए तो बेन स्री तो यहां बिराजमान थे तो प्रस्तन करने के लिए जगे भी थी तो वो प्रस्तन कुझे बेन स्री के पास रोताओं ने किया वो एसा प्रस्ण हुआ उसका एक पुस्तक बन गया स्वानुगुती दर्सन में प्रस्णों तरी रूप से बहुत सी चर्चाएं ऐसी आई हैं कि जो अपने ख्याल में भी न हो ऐसी भी बहुत सी चर्चाएं हैं आप पड़ो तो आपको पता चले कि इसमें कुझे बेंसरी न चर्चा चल रही है उसमें बहुत अच्छा प्रस्ण स्रोता का था उस रोता ने ऐसा प्रस्ण किया था कि बहीर लक्सी जो गिनान है वो बहीर लक्सी गिनान में तो माने कि सब पता चल जाता है बहीर लक्सी गिनान जो भी होता है उसमें तो सब पता चलता है कि ऐसा है ऐस इतना तो मुझे पता चल गया है, एसी तो मुझे बात का सब पता है, मगर मेरी माने की आत्म जागरोती नहीं आती, आत्मा में अहम नहीं होता, मेरी परिनती नहीं बनती, मेरा प्रीनमन सुध नहीं होता, तो उसमें मेरी क्या खामी रे गई है उसके उपर स्रोता ने प्रस्त किया था वो उसके उपर अपन यहां चर्चा कर रहे हैं तो यह जो स्वानुबुती दर्सन में यह प्रस्त चला था में निकालता है बहुत माने की अच्छी चर्चा वहां स्वानुबुती दर्सन से प्रस्त तरी के रूप में आई थी तो यह स्वानुबुती दर्सन में चार सो तीम नंबर का बोल है वो चार सो तीम नंबर का बोल में एसा प्रस्त उठाया तो पुझे बेंसरी ने उसमें जवाब दिया कि देखो भई, बहीर लक्सी गनाल कितना भी विक्सित हो जाए, नहीं निक्से प्रमान से कितना भी निर्णे हो जाए, कितना भी तुझे पता भी चल जाए, मगर उससे तेरा कुछ कार्य सिधी होने वाली नहीं है। पुझे गुरुदे उस्री ने सबस्पष्टी करन कर दिया है, अनेकों सास्त्रों में से रहस्य निकाल कर, पुझे गुरुदे उस्री ने बहुत सपष्टा की है, वो सब्दगनान में तो जीव को आ जाती है, समझ में आ जाती है, कि पुझे गुरुदे उस्री ये कहना चा माने कि सब्दत से समझ लिया फिर भी जब तक भाव से पता नहीं चले तब तक वो सब्दत नान की कोई किम्बत नहीं है एसा जो भाव अपना केसे अंतर में चले उसके लिए यहां चर्चा उसने उठाई है एको बहीर लक्सीक नान में संतोस हो जाता है कि तत्व समझ में आ बहीर लक्सीक नान में सब पता चल गया है मने कि सब मुझे मालूम भी है मगर मुझे वो भी पता है कि खरे खर सरुवात तो हुई नहीं कि सरुवात तो समयक दर्सन से होती है जब तक समयक दर्सन नहीं है तब तक तो सरुवात ही नहीं है तो सरोता भी एकदम बराबर प् के मेरे को अहम नहीं हुआ है समयक दर्शन की प्राप्ति नहीं हुई है और अगनान दसा में भी मुझे मेरा बहीर लक्सी गनान में सब पता है द्रव्य क्या है गुण क्या है परियाय क्या है है स्वरूप स्वाद्रव्य परद्रव्य सब मालूम है मगर मुझे अभी अंतरल प्रक्स नहीं हुआ है, वो भी उनको पता है, ऐसा प्रस्न उठाया है, सब का ये प्रस्न है, एक जीव का नहीं है, जिसको समयक दर्सन नहीं हुआ, वो सब जीव का ये प्रस्न है, कि मुझे पता तो है, क्योंकि बर्सों से गुरुदेव को सुनते हैं, यहां तो सब चार-पांच गंडा तो रोज नहीं, तो पता ही नहीं चलता, यह क्या कहना चाहते हैं, इसलिए जो गुरुदेव को सुनता है, गुरुदेव का आसई जिसको मालूम है, उसके लिए ये से स्रोता ने प्रस्ता उठाया है, कि बही लक्सिक नान में तो सब मालूम हो गया, मग अभी शुरुवात ही नहीं हुई है, अभी हम करें क्या, उसका ऐसा प्रस्ता है, बोलते हैं मुंझवन है, मुंझवन, मुंझवन का हल कैसे हो जाए, उसका रास्ता कैसे निकले, उसकी चर्चा इसमें उठाई है, उसमें जवाब दिया है, पुजे बेन्सरी ने जवाब इस सेंटन्स है, जवाब में कि अंतर में तो बहुत करना है, क्या लिखा है जवाब में, कि अंतर में तो बहुत करना है, बाहर में तो बहुत कर लिया, बहिर लक्सी गनान का उगार तो बहुत हो गया, अग्यारं नवपुर्व का उगार भी अनंतबार हो गया, द्रवी लिं मेंसे और कसाई सुवाओं की तरफ केसे जाना उसका पता नहीं चला तो पुझे बेंस्री ने बोला कि अंतर में तो बहुत करना है बहुत अंतर में करना है मानने कि अंतर में कुछ किया ही नहीं तुने अंतर में बहुत करना बाकी ने गया, बाहर में बहुत कर दिया, मगर अंतर में बहुत करना है, वो तुझे पता ही नहीं चला कि ये सब तो अंतर में करना है, ये बहीर लक्स से कुछ फाइदा नहीं है, सामाने सुबाव बनते हैं, तो उसमें क्या है, वो गती अच्छी मिल जाती है वो तो एक दो भव का काम है बाद में तो फिर प्रोब्लेम ही प्रोब्लेम है इसलिए यहां कहते हैं कि अंतर में तो बहुत करना बाकी है समझ में आ गया वो कब कहने में आता है कि अंतर से परिनमन होवे तो समझ में आ गया ऐसा कहने में आता है जब तक परिनमन नह सुद्धारुपी परिनमन प्रगट रूप नहीं होता तब तक उसको कुछ हुआ ही नहीं उसको कुछ पता ही नहीं जब तक सुद्धारुपी परिनमन नहीं होता समयकदर्सन नांचारित्रानी मोक्समार्ग की प्रगटता नहीं होती तब तक उसको कुछ बालूम ही नहीं केते कि तब तक तो कुछ हे ही नहीं परिनमन हो गया ऐसे कहे कि अंतर से परिनमन हो जाए समझ में आ जाए तब वो नहों तब तक तो समझ में आया ऐसा माने और विचार अंतर किया करे तो भी कुछ समझ में आया नहीं है एसा पुझे बेंसरी ने किया था बात बता ही थी कल तो कल अपन ने इसकी चर्चा माने की एक विशाई उठा के की थी, कि अंतर में बहुत करना है, तो अंतर केसा है, अंतर में क्या होता है, अंतर केसा होता है, मेरा सुभाव केसा होता है, मेरी परिपूर्णता केसी होती है, मेरी करत करत किता केसी है, केसी मेरी अंदर की स्थिती है, केसा मेरा द्रवे सबाओ से यह रहता है , तबिए विभाव परियाई में क्यूं चल रहा कि उसकी द्रश्टी नहीं है अंतर में बहुत करना बाकी है वो अंतर की समझ नहीं है अंतर की परिणमन रूप स्थिती क्यों नहीं आती क्योंकि अंतर जो सवाव है पहले में पहले उसकी स्थिती क्या है वही जीव को यथार्त रूप से मालूम नहीं मालूम तो है नहीं माल अभेद हूँ, मैं तरिकाल हूँ, अभी अभी गनायक हूँ तो अंदर में गनायक कैसा है, तरिकाल हूँ तो अंदर में तरिकालता कैसी है, अभेदता है तो अंदर में अभेदता कैसी है, सासवत्ता है तो तरिकाल सासवत्ता कैसी उसकी अंदर में रहती है, वो उसको पहले में पेले अंदर की चीज उसके समझ में जब तक नहीं आती, तब तक बहीर लक्ष से जो भी हो रहा है, उसकी कोई किमत नहीं है, कितना भी सुन ले, कितना भी पढ़ ले, सुनना पढ़ना चालू रखना, मगर वो सुनने से पढ़ने से अंतर का विचार किये मिना, अंतर की चीज को समझ के बिना कभी सुधरूप परिनमन अपनी परियाई में प्रगट नहीं हो सकता है। इसके लिए काल अपन ने चर्चा की थी। इसमें और भी आई आए कि पोते न दिखे ऐसा नहीं है। तो आख बंग करते हैं तो अंधापा दिखता है। प्रकास ही नहीं अंधकार दिखता है। गुरुदेव ने बोला वो अंधकार किस में दिखता है। वो ही तो तुगनान में परमात्मा है। तो एसे एसे उदारण से गुरुदेव ने स्पष्ट किया कि आत्मा की निट्यता है। आत्मा की स्थिती है। आत्मा की स्थिती नहीं है ऐसा नहीं है। वो अनादी अनन स्थिती है। पूर्व में था, वर्तमान में है, अनन्त काल तक रहने वाला है। इसलिए वो दिख सकता है। तुझे नहीं दिख सकता है। अरूपी चीज है तो भी तुझे दिख सकती है। वो केसे दिख सकती है। तो एसा किया, एसा कहा कि वो लक्सन के अपना जणायक भाव जो चैतनिय परमातमा अपना द्रवय सोबाव हैëं अपनी जो स्रीडी है वो स्तीती क्या है वो द्रवयक सेत्रकाल भाव से समझ पर् distributed. अपनी जो चीज है उसमें द्रव्यक सेत्र काल भाव है वो द्रव्य माने अपनी एक दिर्विकल बस्तु है चैतनी सत्ता सेत्र माने उसके असंख्य प्रदेस है एक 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 प्रदेस करके असंख्य प्रदेसी आत्मा है वो असंख्य प्रदेशी आत्मा कहा जाता है पंचास्ति काई में उसको एक प्रदेशी भी कह दिया है मगर उसका कारण अलग है कि असंख्य प्रदेश में एक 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 प्रदेश का बेद नहीं करना इसलिए वहाँ एक प्रदेशी बोल दिया है वास्तव में जहिंदर्शन में जो वास्तविक जहिंदर्शन में आत्मा कहा गया वो नियम से असंख्य प्रदेशी ही होता है तो वो एक एक प्रदेश में अनंत गुन बसते हैं, प्रति एक प्रदेश में एक गुन नहीं, एक एक प्रदेश में अनंत गुन ऐसे पथरे हुए हैं, विस्तार सामानी समुदाई से, तो एक निर्विकल पस्तु माने द्रविय, एक असंख्य प्रदेश माने एक सेत्र, एक भाव माने की अनन्दगुन और एक बच गया काल अभी काल में हैं बहुत महत्व पुरुन बाते हैं काल में बहुत महत्व पुरुन बाते हैं काल के दो भेद होते हैं काल के दो भेद से काल को समझा जाता है भाव में अनन्दगुन है सेत्र में असंक्य प्रदेश है द्रव्य में निर्विकल पस्तु मात्र है मगर काल है उसमें दो भेड है काल के दो बात काल के अपे काल की बात पे दो बात आती है पुझी गुरुदे उस्तरी ने कही जगा पे बहुत सी जगा पे इस पश्टी करण किया है देखो काल होता है ने वो एक काल त्रिकाल होता है और एक काल होता है वर्तमान ये दोनों काल दरव्यक सेत्रकार भाव में लागू पड़ते हैं जहां माने की परसे प्रथक होके अपना द्रव्यगूर पर या एक इस्तिती बता नहीं हो तो उसमें वर्तमान स्वकाल को भी सामिल किया जाता है और जहां द्रश्टी का भी सही बताना हो तो स्वकाल से भी प्रथक अपने त्रिकाल काल की चर्चार नहीं है एसी दो बाते जिनागम में भी है आचारिय भगवान ने भी लिखी है पुझी गुरुदेव स्री ने भी स्पष्ट किया है 252 कलस है और भी कहीं जगा द्रवियक सेत्रकाल भाव का प्रकरन आता है अभी अभी पूरसार सी दिवपाय हमारे चलता है राधकोट में उसमें 92 गा था में ये भी चर्चा आई तो ये जो द्रवियक सेत्रकाल भाव मने कि अपनी वस्तु ऐसी है अपनी वस्तु को समझना हो तो केसे समझे अपने इसे 270 कलस में भी लिया है पुझी गुदेव स्री ने कलस्टिका में अपनी वस्तु को समझना हो तो केसे समझे कि अपनी वस्तु में क्या भरा है तो कि अपनी वस्तु में जो भरा है वो द्रवियक सेत्रकाल भाव को समझो तो पूरी वस्तु तुमें समझना आ जाती है अंतर में बहुत करना है तो अंतर क्या है? उसकी चर्चा चलती है. तो अंतर में द्रवियक्सेत्र काल भाव है द्रविय दिर्विकल वस्तु है एक्सेत्र संक्य प्रदेस है भाव माने अनलगून है और काल में द्रश्टी के विसेही से देखो तो द्रिकालता है और द्रश्टी का विसेही पकड़ में के सेहावे उसको देखो तो स्वकाल पर उसको समझ में आये हुए मिना भी वो होते भी वो समझ में सचमुछ नहीं आता तो काल का ऐसी स्थिती है कि काल में दो प्रकार के लक्सन लेते हैं यहां जो लक्सन है लक्सन के द्वारा आत्मा दिखा जाता है वो एक लक्सन की चर्चा है और एक दूसरा लक्सन है वो उसका त्रीकाल लक्सन अंदर में भी है दो प्रकार के लक्सन सास्तर में आये है तो दो प्रकार के लक्सन की चर्चा है उसमें यहाँ जो अभी चल रही है चर्चा वो वर्तमान लक्सन की चर्चा है वो स्वकाल की चर्चा है प्रगट लक्सन की चर्चा है, स्वकार के परियाई की चर्चा है, वो स्वकार का लक्सन है, वो गनान लक्सन है, वो प्रगट रूप उपयोग लक्सन है, वो गनान क्रिया वाला लक्सन है, कहीं जगा पे गनप्ति क्रिया लेते है, कहीं जगा पे उपयोग लक्सन लेते है, कहीं जगा पे गना पुझे गुरुदेव स्री ने आज पुझे बेंस्री की चर्चा में भी आज समय आया था और गुरुदेव ने भी गनान चेतना से बहुत बात ली थी तो ये सब जो पुझे गुरुदेव स्री का जो कहने का आसई है वो कहने का आसई ये है कि तू कभी लक्सन के बिना का न उसके साथ रहे, उसको लक्सन कोला जाता है, तो वो लक्सन कौन सा है, तो कि वो गनान लक्सन है, गनान क्रियारूप लक्सन है, जेतना लक्सन है वो अरुबुति स्वरुप भगवान आत्मा जानने में आना है, एसा भी गनान लक्सन है तो ऐसा एक लक्सन के द्वारा अपनी चीज अपने को देखने में आती है वो चीज अपने लक्सन के द्वारा देखने में आवे तो अंदर की चीज कैसी है तो कि अंदर की चीज जो देखने में आती है वो चीज में वस्तु निर्वी कल्प मात्र, सेत्र, संक्य प्रदेश और उसमें जो काल है वो त्रिकाल काल है, मानि कि तीनों काल वो काल अभी ऐसा, वर्तमान में ऐसा, बाद में ऐसा, बाद में ऐसा, बाद में ऐसा, बाद में ऐसमा, कोई भी समय आप उसको देखो, तो त्रिकाल वो विसे आत्मा है उसके साथ में जो अनन्य रूप से कथंचित रेता है एसा एक लक्सन है वो लक्सन है वो भी गनानलक्सन है वो कभी आवरित नहीं होता वो भी अनावरित है उसके उपर कोई आवरण नहीं है वो गनानलक्सन दी प्रगंड रूप है वो गनानलक्सन ख्याल में आता है। एसा यहां पुझे बेंसरी कहते हैं कि वो लक्सन तेरे पास प्रगट रूप है, वो लक्सन तेरे पास मोजूद रूप है, वो लक्सन कैसा है कि वो स्वकाल रूप है, अच्छा भाव है ने वो गून है, अभी वो अनन्त गून है ने, वो अनन्त गून गनान लक्षन जो है उसके आसपास रहती है उसमें नहीं है वो परियाय गनान लक्षन उससे जुदा है गनान में जानना चलता है बाकी की परियायों में उसकी जो लक्षन रुप स्थिती है सब गोल की एसा एसा परिणमन चलता है मगर वो एसा परिणमन चलता है वो ख्याल म घुरुदेव ने आज बोला आज है कि गोई गुण को गुण को कर नहीं सकती है इसा प्रसित कर सकती है ऐसा पुझा घुण देव श्री नभी बोला तो वो गनान जो गनान का मन like उत्पात जो गनान का होता है प्रती समय वो प्रती समय गनान का उत्पाद रेता है उसके पास क्योंकि वो गनान में जीव है तो उसका स्वकाल में क्या आता है कि काल स्वकाल है वो गनान आता है स्वकाल में वो गनान स्वकाल में आता है तो उसके आज पास जितने भी गुण की परियायों का परिनमन अपनी अपनी मानिकी योगयता से चलता है उसको गनान फिरा नहीं सकता मात्रगनान जानता है इसा परिनमन हो रहा है मात्रगनान जानता है कि अभी निध्यात्र परिनम रहा है सरदा की परियाई में निपरित रूप से मात्रगनान जानता है कि अभी चारितर की उसके साथ चलते रहते हैं, उस पे से कुछ निकल नहीं सकता, वो निकालने जावे तो भी नहीं निकल सकता, द्रश्टी का भी सही में परिणमन नहीं है, मगर जहां परिणमन है, वहां से द्रश्टी का भी सही पकड़ में आता है, तो ये जो स्वकाल जहां कहने में आता है, वो स्वकाल है वो अपना एक गनान का अंस है वो अंस है वो द्रवियत सेत्रकाल भावत्रिकार है उसके साथ में अनन्य रूप से परिणमन रूप रहता है बागी के जितने गुण की परियाएं है वो लक्सन रूप नहीं है इसलिए वो उसके साथ अनन्य रुप से परिणमन में नहीं आती प्रत्की एक समय में एक स्वकाल वाला जो गनान है वो अनन्य रहता है मक्योंकि वो स्वभाव है वो स्वभावी का अंस है उसमें कभी विबाव नहीं होता सुभाव जैसा है उसका एसा ही उसका अंस होता है इस सुर्य है तो उसका प्रकास कैसा होता है कि सुर्य का प्रकास में तो सुर्य की किरण होती है उसमें अंदकार होता ही नहीं कभी तो एसा एक गनान प्रकास है वो अपना लक्सन है वो लक्सर से लक्स की पहचान होती है क्योंकि कैसे पहचान होती है कि वो अनन्य पना छोड़ता ही नहीं अभी एक समय के लिए भी अनन्य पना छूट जाए समझ लो तो कोई जीव को माने की गनायब का अनुभव ही नहीं हो सकते इसी समझ का काम है कुछ करने का काम नहीं है इसमें लोग परियेकों पल्टाना चाहते हैं परियेकों में पल्टा तो परियेकों में स्वतर अपले जाओ परियेकों में त्रिकाल में अहम करने के लिए स्थापित कर लिए एसा कुछ कर नहीं सकता जी समझ कर सकता है समझ में बहुत पुरुसार्थ है और समझ में पुरुसार्थ है इसा अभी निरंतर उसके ख्याल में र Kathy समझाया ज़ाwnे सबना नती है। जाता है, दूसरे गुर्ण की परियाई से समझाया नहीं जाता है, एक गनान के स्वकाल का भेत करके ही समझाया जाता है, कोई भी गनानी गुरुदेव लो, बेंसरी लो, कोई भी गनानी उसके उत्तर उत्तर उसके पातबात में जितने भी हो गए, कोई भी गनानी का आप झांता में मैं जोमा हैं जोनारि पोटे अरूपी छे पोटे अरूपी खुद है देखने में नहीं आता है ऐसे केते हैं फिर भी गनानी उसको समझाते हैं कि तुझे ऐसा लगता है हमेंने में तो दिख रहा है तुझे एसा लगता है कि समझ में नहीं आता मैं केसे दिख रहा है çek इस लिए कहते हैं लक्षण के द्वारा देखने में आता है अरूपी है दूसरा कोई नहीं है कि उसको झूड़ने जाना पड़े प्रगत है और उसका स्वकाल का हंस भी विद्यबान प्रगट रूप है लक्सन की अपेक्सा से प्रगट रूप है वो लक्सन की अपेक्सा से भी प्रगट रूप है और प्रगट नहीं है लक्सन से देखो तो अभी ख्याल में नहीं आया इसलिए अप्रगट बोला जाता है लक्स को मगर वो खूद से खूद को देखो तो वो प्रगट है आप गनायक को गनायक से देखो तो गनायक को हरे अरवक्त प्रगट है वो लक्सान में अभी अनुबों में नहीं आया इसलिए उसको अप्रगट बोला जाता है वो सब परियाय कर्मसापक से समझना उसमें कुछ कर तभी नहीं चलता अपना उसमें कोई कुछ कर ही नहीं सकता उसको ना फिरा सकता है ना नजदिक ला सकता है कुछ भी कर नहीं सकता इसलिए तो प्रसनाया ने बईरलक्स इगनान में सब पता है वो सब बईरलक्स इगनान क बागी के गुन की प्रियाई प्रथक, गुरुडेव ने बहुत बाद ये चहा है कि गनान की प्रियाई से अनंतबूल की प्रियाई प्रथक है। आपकी नजर अभी जावे हैं तो देखना गुरुदेव के प्रवचर मेबुत। कि गनान की परिया इसे अनन्द गूर की परिया प्रथक है, क्योंकि उसमें चेतना ही नहीं, गनान में ही चेतना है, अरे वहां तक के दिया गूर देवने कि गनान से देखो, तो अनन्द गूर अचेतन है, अचेतन के दिया, बाकि गीतो बात छोड़ो, अचेतन के दिया, क्य कि उसमें चेतन का अंस नहीं है, गनान में ही चेतन का अंस है, तो अपने को क्या करना, कि अपने गनान में चेतन का अंस है, तो वो अंस से ही ख्याल में आएगा गनायक तो, दूसरे कोई अंस से ख्याल में नहीं आएगा, जो एक अभीप्राई चलता है जीव का, अभीप्रा परियाई भी गनान में बनता है। ऐसा नहीं कि वो सरदा की परियाई का ही परिणमन है। परियाई भी गनान में बनता है। वो अभी परियाई आगे बढ़के सरदा का समयक परिणमन में निमित पड़ता है। कि अभी उसको एसा गनायक का विकल्प चलता है। मगर सचमुच में वो विकल्प है उससे एक जुदी बात गनान में चलती है। वो एक जुदी चर्चा है। वो विकल्प चलता है मैं। शरदा का मिध्यात्व माने कि चलता है उसकी बात है वहाँ पे। यहाँ जो बात अपन चर्चा कर रहे वो उससे जुदी चर्चा है। यहाँ जो चर्चा चल रही है वो गनान में गनान का स्वकाल का अंस है। वो अंस में एक अभीप्राई बनता है, वो अभीप्राई, वो गनान का एक अभीप्राई है स्वतंत्रा, उसको सरदा गुंगी पर यह से लेदा देना नहीं है, गनान का एक स्वतंत्रा अभीप्राई बनता है, कि मैं गनायक हूँ, मेरे लक्सन में लक्स बस रहा है, यह एक गनान का स्वाधीन स्वतंत्र अभीप्राई होता है वो अभीप्राई जेसा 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 एसे गनान में निर्नेयात्मक भुमी का आने से वो अभीप्राई आगे बढ़ता है और वो जो गनान का अभीप्राई आगे बढ़ता है वो अभीप्राय आगे बढ़ते बढ़ते गनान में निरने आत्पक स्थीती आती है तो वो निरने की स्थीती आगे बढ़के बढ़के वो अभीप्राय समयकता रुप परिनमता है तब बोला जाता है कि सरद्धा गुन में समयकता परिनमता है यहां अभीप्राई की गिनान, गिनान का अभीप्राई यह अलग है, एक स्रद्धा में विकल पात तक अभीप्राई चल रहा है, वो अलग बात, दोनों बात प्रतक प्रतक है, दोनों प्रतक समझ में आती है, यह लक्सन में अभीप्राई जो चल रहा है, गिनान का एक स्वत तंत्र अभीप्राय वो एक स्मरण रूप गनान की स्थिती है, वो स्मरण रूप गनान की स्थिती है, वो आगे बढ़के सम्यक्दर से मेनी भी पढ़ती है, स्मरण रूप गनान की स्थिती है, गनान में एक स्मरण चलने लगता है, एक अभीप्राय रूप स्मरण चलता है, कि मेरा लक्सन जो है, वो लक्सन लक्स को प्रसीद करता है, मेरा लक्सन से मेरा गनायक दिखने में आता है, मेरा गनान प्रगट है, जो मेरी चैतनिय की कीरण अंदर चैतनिय में से आती है, उसमें गनायक ही व्यापक रुप से बस रहा है, एसा एक अंदर में अभीपराई ग बन जाता है, वो अभीप्राई कार्यकारी होता है, वो विकल्प चलता रहता है, उसी समय एक ये अभीप्राई उंदर में चलता है, ये जो प्रक्रन आया मोक्समार प्रतासक में सम्यक सन्मुख मिथ्यादर्ष्टि का, जो प्रक्रन आया है, मिथ्यादर्षन है स्रदा, वो तो मिध्यादर्सन के काल में अनुपुती कैसे होगे तो कि मिध्यादर्सन के काल में तो नहीं होती है मगर मिध्यादर्सन का जितना जितना काल चलता है वो मिध्यादर्सन मिध्यादर्सन में रेने दो गनान का लक्सन है उसको उर्जव करो और गनान का लक्सन में ऐसा विचार दारा बनाओ कि ये लक्सन है वो लक्स का है इसलिए मैं लक्स बूद परमात्मा मैं तो लक्स रूप गनायक हूँ मैं ऐसा अभीप्राय उंदर लक्सन में हो जाता है वो अभीप्राय वो स्मरण रूप एक चीज अलग है यह यह, यह जब गिनाननमाइ वाला जीम आगे बढ़ता है, ऐस्ता है। आगे बढ़ता है तब उझे उसको पता चलता है कि ये बहीर लक्सी गनान जो चल रहा था ये बहीर लक्सी समझ लो की विकल्प चलता है विकल्प के साथ में मिथ्या तो मिस्त्रीद है वो दोनों को मिला के आप बोलो तो वो अगनान है मगर उससे एक जुदी स्थिती गनान का लक्सन में गनान का अभीपराई बना है वो चलती है वो एक स्थिती अलग चलती है ये जो प्रयोग करता है उसको पता चलता है कि ये कैसी स्थिती होती है जह से गनानी को निर्वी कल्ब दसा हो जाती है उसके बाद में जब विकल पात्मक दसा है तो विकल पात्मक दसा में उसको स्वामीत को अंदर में हो गया है ये विकल दसा में विकलपात्मक्दसा के काल में भी वो परिनती चलती है वो परिनती कभी तूट्टी नहीं छुट्टी नहीं वो छुटता ही तो विध्यात हो जाए तो एसी ये परिनती जो चली नानी को विकलपात्मक्दसा के काल में निर्विकलप होने के बाद में तो वो निर्विकलप हो चालू है, बाहर में चल रहा है, परिण मन्फिर भी परिणती चालू है, अभी जो कलर सलाने कलमासित आये वाला, यह पर ने देखा, मुरुदेव ने उसमें चर्चा की, कि वही गनानी की परपरिणती बाहा है, उसकी स्वापरिणती दो अंदर है, परपरिणती चल रही है मगर अंदर स्वापरिनती काम कर रही है एसी एक स्वापरिनती जो अंदर काम कर रही है गनानी की एसी एक अगनानी मिच्छा दृष्टी को भी वो स्वापरिनती नहीं है माले कि स्वामित्व वाली परिनती नहीं है मगर एक सी एक गुनान में अभिप्राई वाली अनन्य स्थिती का गुनान उसको एसे जिनको वर्त रहा है वो जाता है उसको पता चल जाता है कि मेरा गुनायक पाऊ ऐसा ही है मेरा गुनान में पना ऐसा ही है मेरा लक्सन से मेरा लक्स मेरे को ख्याल में आई सकता है और ख्याल में आ रहा है ऐसा उसको एक गनान में अभीप्राय निरंतर चलने लगता है इसको बोला जाता है स्मरण रूप गनान चलता है इसा इगनायक जैसे ख्याल में आया वो विकलपात मगदसा वो मिठ्यत्म का परिणमत पर गनान में जो परिणती चली वो गनान में जो उसकी माने की अभीपराई रुप की स्थीती चली वो गनाद में जो स्मरण रुप की स्थीती चली वो स्मरण में उसको पता चल गया है कि मैं ऐसा ही हूँ येसी एक धारा उसको विकल्प के काल में चलने लगती है येसी जिब जाधारा चलती है तब वो धारा आगे बढ़के भाने कि सम्यक दर्शन को केसे प्राप्त करें तो कि ये धारा और सम्यक दर्शन के बीच में भाने कि किसी को जहदा काल जाता है, किसी को कम काल जाता है, किसी को तुरंच में भी हो सकता है, इसी एक स्थिती जीर की बनती है, उसको पुझे बें पूर्व निर्वी कल्प वत्त हो गया वचन से अगोचर हो गया के वड़ स्वानु भगम्य हो गया तो ये सब जो स्थिती कही जाती है वो कैसी स्थिती है कि मिध्यात्व गया नहीं है मिध्यात्व है भी सही गागादीबाव है भी सही गनायक का अहुम हुआ भी नहीं है फिर भी गनान का लक्षन है उसमें परिनती काम भी कर रही है अभी परिनती है न कोई बोलता है कि अभी परिनती बंदने लगी है गनानी के अलग अलग सब्दों से उसका मापदन निकालत कोई इगनानी बोलता है कि परिणती बंग रही है, कोई इगनानी बोलता है कि सभी कल्प स्वासरद है, कोई इगनानी बोलता है कि अपूर्वनिर्णे आया है, ये सब एक ही बात है, अलग-अलग सब्द है, मगर बात एक ही है, बात एक ही है कि ये सम्यक सन्मुक मिध्यादर बना है, तो कि मेरे लक्सन में मेरा लक्स ही विदिमान है, ऐसा ये गनान में अभी पराई बनता है, वो गनान का स्वतंत्र अभी पराई है, उसको स्रदागुन की परियाई के साथ बिल्कुल समझ नहीं है, वो चलने के काल में ये चलता है, सब अपने अपनी तरह से सोचना, कि एसा नीर नहीं अपने को हुआ है, नहीं हुआ है तो इसा नीर नहीं करना, हुआ है तो उसको आगे बढ़ाना, एसा कहना जाते हैं, एसी कोई अपूर वो चर्चा है, पुझे बेंसरी ने जो स्पष्टी करन किया है, उसमें ऐसी ऐसी चर्चा है बरी हुई है, गुरुद आप अब देते हो, कि गनान में अभीप्राई ऐसा बन गया और सद्धा में मिथ्या तो चल रहा है, तो वो अभीप्राई और वो अभीप्राई में हम फरक केसे निकाले? है है हम केसे ऐसा सोचे कि यह अभी प्राई वो अभी प्राई है कि यह अभी प्राई है कि यह अभी प्राई है यह अभी प्राई गनान का अलग काम कर रहा है और वो अभी प्राई अलग है तो वो गनान में केसे अभी प्राई यह बने और ऐसा अभी प्राइक बना वो पता भी कैसे चले और वो अभी प्राइक उससे जुदा है वो खबर कैसे पड़े यह प्रस्दा आता है ने देखो ऐसा है भया कि कोई भी जगा लक्सन की चर्चा चले ने कोई भी जगा लक्सन की जर्चा चले तो वो लक्सन होता है वो लक्सन में ही हम में सा कार्य होता है लक्सन के सिवा कहीं से भी कार्य की सरुवात बिल्कुल नहीं हो साथी है क्योंकि वो लक्सन है वो लक्स से अनन्य ही रेता है इसलिए कार्य सिधी लक्सन से ही होती है इसलिए जो कुछ भी प्रक्रिया भजती है वो लक्सन में ही भजती है बाद में वो जो वहाँ प्रक्रिया भजिन है वो तो इनका फल आया है वहाँ इनका फल वहाँ आया है सम्यक दर्सन हुआ सरदा की परियाई में सरदा की परियाई में प्रतिती हो गई तो वो प्रतिती केसे आई तो कि ये जो गनान में अभी प्राही बना था वो गनान का अभी प्राही में में गनायक हुए सा अभी प्राही गनान में बन गया एसी उसको धारा चलने लगी ऐसे उसको निरंतरता चलने लगी ऐसा उसको पता चल गया तो पता चल गया तो गनान और गनायत का बेद विकल्प था कथंची तनन्यता थी वो बेद विकल्प में विकल्प गनान का गनानात्मक विकल्प समाप्त हुआ जब गनानात्मक विकल्प समापत हुआ, तो गनानात्मक विकल्प समापत होने से वहां गनान की निर्विकल्पता हो गई, गनान की निर्विकल्पता अलग चीज़ है, गनान का स्विकल्प स्वभाव अलग चीज़ है, और गनान का स्विकल्प स्वभाव अलग चीज़ है, गनान का स्वविकल्प सुभाव है वो विकल्प आत्मक नहीं है इसलिए गनान का स्वविकल्प सुभाव निर्विकल्प नहीं होता है गनान का स्वविकल्प सुभाव निरंतर स्विकल्प रूब रहता है वो स्विकल्प रूब रहता है उसका मतलब है कि जानना दिरंतर च वो ग्नान ग्नायक से अनन्य है, एसा विकल्प तूटता है, तो वो ग्नान में निर्विकल्पता प्रगट हो जाती है, वो निर्विकल्पता कैसी है, कि जो विकल्प था, वो विकल्प तूटा, इसलिए वो ग्नान की निर्विकल्पता बोली जाती है, ग्नान तो ग्नान क्योंकि ग्नान अभी भेद रूक परिनम्ता था ग्नायक के साथ में तो वह भेद विकल्प छुट गया तो वह भेद रह गया भेद विकल्प छुटा नहीं है इसलिए स्वभा बना दी अनंद है गनान की विकलपात पक स्थिती टूट के निर्विकलपता नहीं नहीं होती है वो जो नहीं निर्विकलपता हुई विकलप टूट गया तो वहां भी विकलप निकल गया वहां भी स्रदा में से मिथ्या तो चला गया वहाँ भी राजादी वाव का विकल्पता वो निकल गया तो वहाँ भी सम्यक दर्सन हो गया वहाँ सम्यक चारित्र हो गया यहाँ सम्यक नान हो गया तो फल आया वहाँ वो फल कहां से आया तो कि मूल में से फल आया है फल से मूल में नहीं आया हो वो मूल में से वो फल आया है इसलिए मूल में जाने से ये सिद्धी होती है लक्सन की प्रसिद्धी करता है उसको लक्स की प्रसिद्धी होती ही है एक गिनानियों कहते है कि तू भई भीन में से तो पहले निकल राग भीन है उससे तो निकल अभी प्राई में मिध्या तो चल परिपुर्ण परमात्मा ही है। विकल्ब से पार एक गनान का अभी पराइ बिना विकल्ब वाला अभी पराई की सत्ता गनान में चलने में अभी पराइ आगे बढ़के बेद विकल्ब गनान का छूट के अनुगूती हुई तो वहाँ भी स्रदा में समय कत्व परिणमा दाता है। जैसे ये भाव की स्थिती समझना काल की अपित्सास है, ये भाव हो गया, ये गुन का परिणमन क्या होता है, वो भाव का परिणमन है, और काल क्या होता है, तो के काल माने स्वकाल माने गनान है, और वो भाव का परिणमन कैसे हुआ, स्रदा की परियाई में परिणमन हुआ, चारित्र की परियाई में परिणमन हुआ अनन्द गुर्ण की अनन्द परियाई में सुथता प्रगट हो गई तो वो हुई कैसे तो के स्वकाल में लक्सन था वो स्वकाल की परियाई जो थी गनान की वो लक्सन उसको पहचानने में आया तो उससे लक्स अनन्य है एसा बेद विकल्प छुट गया तो वहाँ निर्विकल्पता हुई तो अनन्द मुर्गी अनन्द परियाय सुधरूप उसके साथ अभेद रूप से परिनमित हो गई उसको बोला जाये कि ये गनानी को सुधुपयोग की दसा प्रगट हो गई अभी वो सुधुपयोग की दसा प्रगट होने के बाद में वो तो निरंतर नहीं रेत ये विकल्प आ गया तो वो विकल्प आया वो कौन सा विकल्प है तो के वो एकांत से चारित्र गुण की अस्तिर्ता जन्य विकल्प है अभी उसमें माने की स्रद्दा गुण तो सम्यक ह गया गुण में जानना सम्यक गनान हो गया सम्यक गनान होने पर भी केवल गनान नहीं हुआ तब तक वो अधूरा गनान है मगर वो विपरित गनान नहीं है इसलिए वो सम्यक गनान में सब जानने में जैसा केवली जानता है एसा भावसुरुत गनानी भी प्रदेश प्रत् इसा एक सम्यगनान उसको प्रगट होता है, वो सम्यगनान से वो पूरा जानना उसका चलता है, उसको पता चलता है कि अभी विबाव क्या चल रहा है, कलमा सित्पना कैसा है, राग कैसा चल रहा है, बादक दसा कैसी है, सादक दसा में गनायक कैसे आया, और कैसे आएगा बर, केसे होगा? कि विभाव की इस्थिति का गनान रखता है, फ़भाव की परिणती है, उसमें अहम चलता लेता है और दोनों के बीच में, जो गनान काम कर रहा है, वो गनान में जानना चल रहा है, इसलिए विभाव से प्रथक होंके, फिर से वो उप्योग सुदूप्योग हो जाना है एसी कोई गनानी की स्थिती एक लक्स लक्सन में इतनी माने की बात बरी हुई है अब इसी को बोलो तो बोलते है स्वानु खुदी दरसन तो दो बार पढ़ लिया तीन बार पढ़ लिया अरे भैया पढ़ना तो जरूरी है मगर उससे तुझे कुछ काडियसिधी हुई काडियसिधी होनी चाहिए इसलिए यहां कहते है कि समझ में आया कब कहने में आवे कि परिणमन हो तब सच्मुच कहा जाये कि मुझे समझ में आया परिणमन के मिना कुछ समझ में सच मुछ में नहीं आता और परिणमन भी और परिणामी की दृष्टी के बिना नहीं होता इसलिए सर्वस्वता और परिणामी की रखना और वो में सुथ चिदानन सहज गनायक भाव हूँ मैं एक रुप तत्व हूँ कि जिसमें स्वकाल के बेद की परियाय की भी सच मुछ में नास्ती है एसा मेरा स्वभाव है एसा स्वभाव का पता स्वकाल की अस्ती वाली परियाय में पढ़ते है उसकी नास्ती द्रव्य में मगर उसकी अस्ती से गनायक पहचानने में आता है एक गनान में गनायक एक रूप जानने में आता है और वही गनान में जो भी परियायों का परिणमन है उसका भी गनान होता रहता है एसी द्वी रूपता गनान में होती है वो द्वी रूपता में से वो परियाय का परिणमन को प्रथक जानके अपनी गनान में एक रूप नायक सुभाव है उसके उपर जब गनान का अभीप्राई चला जाता है तब वहां बहार में स्रद्दा में सम्यक दर्सन और चारीत्र में वित्रागता का परिणमन होता है उसको भी गनानी गनान में रहके जानता है कि अभी समयक्दर्सन हुआ, गनान में रखे जानता है कि आनसी वित्राकता हुए, बाद में वो गनान नायक से अवेद, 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 अव नपको कि भी साफिरगे दिए उम्यारे के प्रिकला क्यातों अरगा, परहने और सी स्कंसरी है हे वो अनन्यपना छूटता नहीं अनन्यपना जो छोड़ता है और द्रस्ति के विज़ई का विकल्ब करता है उसको ऐलूबुती नहीं होती नहीं, अनन्यपना कायम रखके, अभेद्पना कैसे हो जाए, वो गनान का लक्सन को समझ के, गनान में अभी प्राई गनायक का बना के, जब वो गनान की क्रिया चलती है, तब अभी प्राई में मैं सुध परमात्मा हूँ, यसा गनान का एक अभी प्राई बने, त तो निर्विकल्प गनान में क्या हुआ विकल्प छूट गया और विकल्प की जगा निर्विकल्प आ गई गनान तो ऐसा ने ऐसा सविकल्प सुभावी है वो विकल्प टूटा इसलिए ही वो पेक्सा से निर्विकल्प गनान बोला गया ऐसा जब समझ में आता है तब उसे पता चलता है कि ओ, मेरा चेतनिय परमात्मा तो ऐसा ऐसा है, ऐसा का ऐसा है, इसे चेतनिय परमात्मा की लक्सन से महिमा आती है, महिमा करने वाला लक्सन है, महिमा करता है लक्सन, लक्सन की महिमा करने लगे, तो उसको अनुभूती नहीं होती है, लक्सन महिमा लक्स की करता ह मगर वो केसे महिमा करता है कि लक्सन को समझ के लक्स की महिमा करता है लक्सन में अभी प्राइब बना के लक्स की महिमा करता है एसी लक्स की महिमा जिसको आ जाती है उसको अल्प काल में उसकी सम्यक दर्शन की परियाई स्रद्दागुल की परियाई में प्रगट होती होती औ स्वामी कार्ति के एनुक्रेक्सा का दरश्टान दिया था आज की कल तो भी सम्यक दरश्टी तो एसा जानता है कि ये तो त्रून मात्र है तरना तुलिय है कहां केवल ना कहां मुनिराज की साथ में छठे गुंस्तान वाली दसा और कहां मेरा ये एक समय रूप प्रगटने वाला सम्यक दरश्टन उसकी कोई कीमत सच्पुच उसको नहीं भासती जिसको त्रीकाली द्रव्य की कीमत भासती है उसको परियाए की कीमत नहीं भासती और येसी भी बात आती है बेंसिल गोलते है जो था वो आया ने मुनी दसा आई तो क्या है अंदर पारिणामिक में भाव में था वो दसा बाहर आई ने दुझे केवल नान हुआ तो क्या है अंदर दसा पड़ी अंदर दसा का पारिणामिक भाव पड़ा है तो दसा आई ने इसलिए आप एसा मत समझना कि अंदर में कोई चार भाव है अंदर में चार भाव नहीं है बिलकुल अंदर में दसा पड़ी थी वो बाहर आई अंदर में केवल ग्रान पड़ा था वो बाहर आया अंदर में मुनी दसा थी वो बाहर आई तो दसा तो अंदर में ही है वो बाराती है चार बाव तो अंदर में ही है तो कि चार बाव अंदर में है तो पारिनामिक बाव में और चार बाव में फरक्या रहा फिर एसा नहीं है वो अंदर में तो पारिनामिक बाव है बहार पर यह प्रगट होती है तब सयोपसम अपसमिक अपेक्साइक और अवदैक भाव प्रगट होता है, इस अपेक्सा से ये चार भाव का गनान करके एक दिरकाली भाव है उसकी द्रश्टी रखना, अंदर से आया, अंदर से आया, तो वह यह सा भी बोल दिया, कि अंदर में ही है सब, बाहर कुछ नहीं है, अंदर में सब है, उसका मतलब है, पारिनामिक भाव है अंदर में, वह पारिनामिक भाव में जितने जितने अंस पड़े है, वह अंस तो द्रूरूरूप है, वह गुण रूप है, मगर वह उसकी उत्पाद जब होता है, तब उसकी परियाय प्रगट होती है, और वह कर्मसापित से है, अचा कई नहीं है ये सब गुरुदेव को सुनने से पता चलेगा जब तक गुरुदेव को यथार्थ रूप से जीव नहीं सुनेगा तब तक उसके ख्याल में ये बात दिमी आएगा इस लिए सुनो तो गणानियों को सुनो अगनानियों के पिछे-पिछे मत फ़रो नहीं तो अगनान नहीं जाएगा ये पुरुस्त ने तो फेतालिस साल तक कमाल कर दी है, तो भी उसको अपने पास ग्नानी है, नहीं होवे तो किसी को ग्नानी मानना पड़े, ग्नानी तो है, तो ग्नानी का आदर करो, ग्नानी को ग्नानी क्या कहना चाहिए, ये बेन स्री ग्नानी है, गुर्दे ये ग्नानी है उनको पकड़ो, उनमें सब बोल दिया है उसने, उसके पीछे पीछे चलेंगे, तो उसके साथ साथ में चलने लगेंगे, ऐसी बाते हैं, तो एसा ये पुझे बेल स्री ने कहा है, टाइम हो गया है, पोते न देखायो न थी, लक्सान बड़े देखी सकाई छे, अरूपी पन लक्सान बड़े जोई सकाई ये वी छे, पन आ जोतो जी नथी तेथी ब्रांती मा पई दोछे, जोवा नुई सिखड़ावे छे, जोतो नथी ये उग्णान करावे छे, अने पचिय अन केछे के तुँ अवे जोवा मन तो आमना समयक थाई आसे, ये वी ग्णानियों प्र अनन्या पना समझ में आता है, उसको अनन्या पना ही समझ में नहीं आया, जीखो ऐसा है, कि राग एक अलग चीज़ है, अब जैसे अपन राग को प्रषक करते हैं, ऐसे इसे ग्णान की करिया प्रषक नहीं होसकती। आप एसे गनान की करिया भी परियाए है और राग भी परियाए है तो जैसे राग को प्रथक कहते हो एसे गनान की करिया को प्रथक समझ लो अभी प्राई में तो वो उल्टा अभी प्राई में है वो विप्रित अभी प्राई हो गया है क्यों क्यों कि राग तो निकल भी जात इसलिए उनकी एसी भिंता नहीं है जैसी राकी है अपेक्सा समझना अपेक्सा का भी गनान सम्यक जिसको होता है उसको ही सम्यक दर्सन में वो निमीत पड़ता है वो गनान निमीत नहीं पड़ता अपेक्सा वाला मगर वो निमित कहा जाता है कि पूर्व परियाई में ऐसा था, पूर्व परियाई तो व्य ही हो जाती है, अबावरी, उससे कुछ नहीं होता, मगर उसको अपेक्सा कर नान भी बराबर यथार्थ होना जले है, जहाँ जहाँ परियाई की भींता की बात चले, तो परियाई की भींता, द्रविय अपेक्सा कहिए, तो केवल ग्रान की परियाई भी प्रथक है, उसमें कोई दोस्त नहीं है, वो तो उत्पादी को भी प्रथक नहीं दिया पंचास्तिकाई में, उसमें कोई दोस्त नहीं है, मगर उसमें द्रश्टी का विसे ही बताना है, अभी द्रश्टी का विसे ही बताया, अभी द्रश्टी का विसे ही द्रश्टी में कैसे आवे, वो चर्चा यहां चल गए, तो द्रश्टी का विसे ही द्रश्टी में कैसे आवे, तो अनन्यपना त उसकी द्रश्टी होने से ही समयक द्रसन होता है, ऐसा समझ का केल है कुंद गनी आप्या, आओ आगुरुकानम। रहानि के ज्यान से सुझे लोकाल। सोवानि अस्तकर्नम। सदा देता हुदू। कुंद गनी आपट के ज्यान से सुझे लोकानम। आपट गनारी आपट को आपट करें। झाल झाल